आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे, जब आप कोई प्रॉपर्टी खरीद रहे हैं तो वहाँ पर आप कैश का लेन देन कैसे करेंगे। यदि आप कैश का यानी कि पैसा का लेन देन कानूनी तरीका से नहीं करते हैं तो ऐसे स्थिति में आपका पैसा डूब जाएगा। साथ ही साथ जो प्रॉपर्टी खरीदने के लिए पैसा दिए हैं वो प्रॉपर्टी भी आपका नहीं होगा। तो यहाँ पर आपको हम तीन मुख्य बात बताएंगे। यदि ये तीनों बात को आप फॉलो करके पैसा देते हैं तो ऐसे स्थिति में आपका पैसा बिल्कुल भी नहीं डूबेगा और समय से आपका ज़मीन रजिस्ट्री भी हो जाएगा और आपको कोई समस्या नहीं होगा। तो जो तीन चीज़ हम बताने जा रहे हैं, ये तीनों चीज़ को आप लोग ध्यान से समझने का प्रयास कीजिएगा। तो सबसे पहला चीज़ है, जब भी आप कोई प्रॉपर्टी को देखते हैं और आपको प्रॉपर्टी पसंद आ जाता है तो वहाँ पर रेट को पूरा फिक्स कर लीजिए। ऐसा नहीं कि जो प्रॉपर्टी बेचने वाला है वो बोल रहा है बारह लाख, आप बोल रहे हैं दस लाख और उसके बाद आप पैसा देना शुरू कर दिए, ऐसा बिल्कुल भी नहीं करना है। आपको पूरा एक रेट फिक्स कर लेना है कि दस लाख या बारह लाख जो भी हो, जहाँ पे पूरा डन हो जाता है बात, उसके बाद दो चीज़ और करना है। पहला चीज़ ये करना है कि आप कब कब पैसा देंगे, यानी पैसा देने का ड्यूरेशन आपको बनाना होगा। और आप ध्यान रखिए, जब भी आप कोई प्रॉपर्टी खरीद रहे हैं तो ऐसा नहीं कि आज बात फाइनल हुआ आज ही टोटल पैसा दे दे, ऐसा गलती आपको बिल्कुल भी नहीं करना है। यदि आपको ये डर है कि हम आज बात फाइनल कर लिए, हो सकता है हमसे ज़्यादा पैसा कोई बढ़ा के देगा तो ये प्रॉपर्टी उसका हो जाएगा, तो ये बात को आप बिल्कुल दिमाग से निकाल दीजिए। तो उस प्रॉपर्टी का जितना कीमत है उसका कम से कम आप दस परसेंट पैसा दे दीजिएगा, यानी एडवांस के तौर पे, ठीक है। तो जितना टोटल, जैसे मान लीजिए टोटल दस लाख में बात था, यदि आप एक लाख आज रुपया दे रहे हैं तो ऐसी स्थिति में शेष नौ लाख देना होगा आपको, ठीक है। तो ऐसा नहीं कि ये एडवांस जो दिए इसका कोई लेखा जोखा ना है, ऐसा नहीं होता है। आप जितना एडवांस में दे रहे हैं ये आपका टोटल में से घट जाएगा, ठीक है। तो आप जो है कम से कम उसको दस परसेंट एडवांस जरूर दे दीजिए। साथ ही साथ आपको कम से कम नॉन जुडिशरी स्टाम्प पेपर पर एक हज़ार का कम से कम स्टाम्प पेपर पे आप ये चीज़ जरूर लिखवा लें कि आप किस किस डेट में उसको पैसा दे रहे हैं। यहाँ पे पैसा देने का, लिखाने का भी कुछ अलग तरीका है, वो भी हम आगे डिस्कस करेंगे। तो जैसे मान लीजिए आप पैसा देने का ड्यूरेशन बनाए, जैसे मान लीजिए दस लाख का बात है, तो आप उसको कह सकते हैं कि हम दो सप्ताह यानी चौदह दिन तक में आपको टोटल पैसा पे कर देंगे। तो ये एक ड्यूरेशन जरूर रखिए, ठीक है। एक ड्यूरेशन बना लीजिए कि हम इतना दिन में पैसा देंगे, ऐसा ना कि आज ही दे दे या फिर आज ही आपको देना है तो वो भी कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं होगा। लेकिन यदि आप दो दिन, चार दिन, दस दिन का टाइम लेंगे तो ये बेटर रहेगा, क्योंकि यदि आपके पास इतना कैश नहीं है और समय आप मान लीजिए आप कहेंगे स्टाम्प पेपर में लिख देंगे कि दो ही दिन में देंगे, और यदि आप अगले दस दिन में देते हैं तो ऐसी स्थिति में आपका स्टाम्प पेपर जो है वो कोई वैल्यू का नहीं रह जाएगा। साथ ही साथ जो है यहाँ आप खुद जो है गलत कर रहे हैं, तो आपको ये चीज़ से बचना चाहिए। तो आपको समय जो है वो जरूर से जरूर ले लेना चाहिए। और समय जैसे लेंगे तो वो जब जब आप पैसा दे रहे हैं तो वो जो मैंने स्टाम्प पेपर बोला वो स्टाम्प पेपर पर आपको डेट लिखते जाना है। और आप जो पैसा देंगे तो कभी भी प्रॉपर्टी जब खरीद रहे हैं तो आप नगद लेन देन नहीं कर सकते हैं। यदि आपको नगद लेन देन ही करना है तो आप एक टाइम में बीस हज़ार रुपया से ज़्यादा नहीं दे सकते हैं, ठीक है। आप प्रॉपर्टी जब भी लेन देन कर रहे हैं, खरीद रहे हैं या फिर बेच रहे हैं, तो ऐसे भी स्थिति में आपको मतलब जो है डीडी के माध्यम से ट्रांजैक्शन करना चाहिए या ऑनलाइन करना चाहिए या बाय चेक के द्वारा जो है पेमेंट करना चाहिए या फिर पेमेंट आपको लेना चाहिए। यदि आप कोई प्रॉपर्टी बेच रहे हैं तो आपको चेक से ही लेना चाहिए, आप कैश में लेन देन नहीं कर सकते हैं, ये इलीगल है। साथ ही साथ आप जो स्टाम्प पेपर बनाएंगे उस पर रजिस्ट्री का भी डेट फिक्स होना चाहिए। जैसे आपने दो सप्ताह का टाइम लिए पैसा देने का, तो अगले सप्ताह या फिर उसका डेट एक आपको फिक्स कर लेना होगा। जैसे दो सप्ताह में आप पैसा टोटल देंगे तो तीसरा सप्ताह में ही आप रजिस्ट्री का भी डेट फाइनल कर लें, ज़्यादा गैप ना रखें। ऐसा नहीं कि आज जो है हम पैसा दे रहे हैं अगले दो महीना के बाद रजिस्ट्री होगा, इतना गैप रजिस्ट्री में कभी भी नहीं होना चाहिए। यदि आप गैप रख देंगे तो क्या नुकसान होगा उसके बारे में हम लोग आगे बात कर लेंगे। सबसे पहले जो है कुछ मुख्य बात हम लोग कर लेते हैं। तो जैसे मान लीजिए स्टाम्प पेपर पे लिखवा रहे हैं, कब कब पैसा दे रहे हैं, उसे सिग्नेचर ले रहे हैं, तो ऐसे स्थिति में आपके साथ धोखाधड़ी बिल्कुल भी नहीं होगा। इनकेस यदि मान लेते हैं फिर भी धोखाधड़ी हो गया है, स्टाम्प पेपर पर लिखने के बाद वो पार्टी मुकर गया है, आपसे दस लाख में बात किया, कोई पंद्रह लाख दे रहा है और प्रॉपर्टी उसको देगा, तो ऐसे स्थिति में आप सिविल कोर्ट में ऐसे स्थिति में आप सिविल कोर्ट में परिवाद उसके अगेंस्ट में दायर कर सकते हैं। इस टॉपिक पर हम Video बना दिए हैं। तो ऐसी स्थिति में आप जितना पैसा उसको दिए हैं उसका दोगुना पैसा आपको रिकवर होगा। जैसे मान लेते हैं यहाँ पे दस लाख का बात था, तो दस लाख रुपया यदि आप उसको दे दिए सामने वाली पार्टी को और अब वो रजिस्ट्री करने से मुकर गया है और आप यदि कोर्ट में परिवाद दायर करेंगे, उसके अगेंस्ट में केस करेंगे, तो ऐसे स्थिति में दस लाख जो आप दिए तो आपको बीस लाख वापस होगा या फिर प्रॉपर्टी होगा, आप जो चाहेंगे वो हो जाएगा। इस विषय पर हम पहले Video बना दिए हैं, तो आप मेरा पहले वाला Video को जाके देख सकते हैं, ठीक है। और यहाँ पे एक चीज़ और आपको ध्यान में रखना होगा कि जो प्रॉपर्टी आप खरीदने जा रहे हैं, यदि उसका दो ओनर है, यदि मान लेते हैं कि आप पचास डिसमिल जमीन खरीद रहे हैं, ठीक है, उसमें दो ओनर है, दो ओनर उस पचास डिसमिल में शामिल है और आप दस लाख रुपया में खरीद रहे हैं, तो ऐसे स्थिति में वो दोनों ओनर का सहमति जरूरी है। वो दोनों ओनर से आपको जो है एग्रीमेंट बनाना होगा। हालांकि एग्रीमेंट में कौन दस महत्वपूर्ण बात को लिखना जरूरी है, इस विषय पर हम पहले Video बना दिए हैं, तो आप मेरा प्रीवियस Video को जाकर देख लीजिए। अभी प्रॉपर्टी से संबंधित काफ़ी सारा केस जो है कोर्ट में जा रहा है, इसलिए जो है आपको मैं ये स्टेप बाय स्टेप जानकारी दे रहा हूँ। तो यदि कोई प्रॉपर्टी का दो ओनर है तो आपको यहाँ दो चीज़ ध्यान में रखना होगा। पहला ये चीज़ कि एग्रीमेंट दोनों से बनाना है, यानी कि दोनों का सहमति आवश्यक है। यदि कोई एक व्यक्ति है, एक ही व्यक्ति जमीन बेच रहा है, तो ऐसी स्थिति में वो दोनों के बीच का जो है पारिवारिक बंटवारा कम से कम होना चाहिए। और बंटवारा करने के बाद ही आपको नहीं प्रॉपर्टी खरीदना है। आप उस सामने वाले को बोलिएगा जो उसका ओनर है कि आप तो बंटवारा कर लिए हैं, अब इस बंटवारे के आधार पर आप पहले मोटेशन कराइए, उसके बाद हम प्रॉपर्टी खरीदेंगे। हालांकि इस विषय पर भी पहले Video मेरा चैनल पे अपलोड है। आपको बता दें तीन सौ से ज़्यादा Video जो है प्रॉपर्टी संबंधित मेरा चैनल पे अपलोड है, ठीक है, तो उसको भी जाके देख सकते हैं। तो यहाँ दो ओनर था तो दोनों से तो आपने एग्रीमेंट करवा ही लिया, साथ ही साथ यहाँ पे आप दस लाख रुपया में जो है प्रॉपर्टी खरीदने का बात किए हैं, तो दो ओनर है तो दोनों का अकाउंट में आपको पाँच पाँच लाख रुपया जमा करना है। ऐसा ना कि एक ही ओनर को आप टोटल पैसा दे दिए। यदि आप एक ही ओनर को दसों लाख रुपया दे देते हैं तो दूसरा ओनर जो है जिसको आप पैसा नहीं दिए वो बाद में कहेगा, मतलब रजिस्ट्री करने से मना कर देगा और बोलेगा आप हमको पैसा कहाँ दिए, जिसको दिए उसको आप खोजिए। तो जिसको दिए हैं आप पैसा वो तो फिफ्टी परसेंट ओनर है उस प्रॉपर्टी का। जैसे मैंने पचास डिसमिल का एग्जाम्पल लिया था, वो तो पच्चीस डिसमिल का ओनर है और आपने पचास डिसमिल खरीदने के लिए दस लाख रुपया दिए। तो ऐसे स्थिति में यदि वो पचासों डिसमिल एक ही ओनर पचासों डिसमिल आपके नाम रजिस्ट्री कर देता है तो ये रजिस्ट्री इनवैलिड हो जाएगा, ठीक है। तो इसलिए जितना ओनर है वो सभी से एग्रीमेंट भी करवाइए और वो सभी का जो है सहमति भी आवश्यक है। साथ ही साथ वो सभी के अकाउंट में बराबर बराबर आप पैसा भेजिए। यदि वो लोग कह रहा है कि नहीं मेरे नाम से अकाउंट ही नहीं है, हम इसी के अकाउंट में पैसा भेजेंगे। यदि मान लीजिए दो भाई है, दो भाई के नाम से ही यहाँ पे पचास डिसमिल प्रॉपर्टी था, ठीक है, और एक भाई के नाम से अकाउंट ही नहीं है और वो दोनों का सहमति है कि एक ही भाई के अकाउंट में पैसा जाए, तो ऐसे स्थिति में जो बोल रहा है कि मेरे नाम से अकाउंट ही नहीं है, उसे एक अलग से एग्रीमेंट बनवा लीजिए कि जो वो बोल रहा है कि मेरा भाई के ही खाता में पैसा भेज दीजिए, ताकि ये मतलब साबित हो सके कि दोनों भाई का जो है सहमति से ये प्रॉपर्टी का जो है दाम छाप हर चीज़ किया गया है, ठीक है। तो यहाँ पर वो मुकर नहीं सकता है रजिस्ट्री करने से, आपको ये चीज़ ध्यान में रखना होगा। साथ ही साथ बहुत जगह ऐसा भी देखा गया है, कुछ केस मेरे सामने ऐसा आया है कि कोई जो ओनर है प्रॉपर्टी का वो टोटल पैसा ले लिया, मतलब टोटल जितना मैं प्रॉपर्टी बेचने का बात था वो टोटल पैसा अपना बैंक में ले लिया, अब वो एक्सपायर कर गया, अब उसका बाल बच्चा जो है वो प्रॉपर्टी लिखने के लिए तैयार नहीं हो रहा है, बोला कि मेरा पिताजी कब लिया नहीं लिया हमको कुछ पता ही नहीं है। तो ऐसे सिचुएशन में जो ओनर से आप प्रॉपर्टी मतलब खरीद रहे हैं उसका यदि उत्तराधिकार है, बाल बच्चा है, यदि वो बालिग है यानी 18 साल से ज़्यादा एज का है, तो एग्रीमेंट पे उसका भी सहमति आवश्यक है। उसे भी एग्रीमेंट का जो एग्रीमेंट जो करवाते हैं उस पर उस नाबालिग मतलब बालिग बच्चे का भी हस्ताक्षर होना जरूरी है, ताकि यदि उसका गार्जियन कल के डेट में न रहे और गार्जियन के नाम से प्रॉपर्टी है तो वो प्रॉपर्टी ऑटोमेटिक जो है उसका जो वारिस है, जो उत्तराधिकार है, उसके नाम ट्रांसफर होगा, तो उससे आप रजिस्ट्री करवा सकते हैं। जितना बात मैंने इस वीडियो में बताया वो सभी को यदि आप फॉलो करेंगे तो मेरा गारंटी है कि आपका पैसा बुड़ेगा नहीं और रजिस्ट्री हो जाएगा।